दोस्तो नमस्कार फिरसा आपका स्वागत है हमारी एक और नई वीडियो में तो दोस्तो आज हम इस वीडियो में बात करने वले हैं टाटा विंगर 13 DBS 6 2022 के नियू अपडेट प्राइज आ चुके हैं दोस्तो 2022 में सही कैस की मत क्या होगी टाटा विंगर गाड़ी की इसके बारे में भी जानेंगे और कम से कम डाउन प्राइमिंट आप कितनी कर सकते हैं और कितना इसका लोन अमांट निकल कर आएगा और परमन्त की किस्त क्या पेक करनी होगी और कम से कम व्याज कितना लगेगा और दोस्तो कितनी साल का यह फाइनलेंस का प्लान है और दोस्तो क्या इस पर डिसकाउंट ओफर चल रहा है इन सबी बातों के बारे में जानेंगे इस वीडियो में जात समय ना लेते हुए हम चलते हैं वीडियो के तरफ दोस्तो हम सबसे पहले इसके कैश के ट्राइस की बात कर लेते हैं दोस्तो बात करें हैं इसके location की तो location हमने इसकी UP के Nevada City के लिए है एक सोरूम प्राइज आपको इसके देखने को मिल जाएंगे 13,90,982 रुपे इनसे चार्जिस देना होगा इसका 38,780 रुपे RTO माउट इसका पेक करना होगा 70,000 रुपे फास्टेक के चार्ज भी लगेंगे इसमें 540 रुपे सबी टेक्सिस को मिलाने के बाद फिर इसकी ओन रोड प्राइज कीमत निगल कर आती है 15,302 रुपे दोस्तो अब बात कर लेते हैं इसके डिसकाउंट ओफर के बारे में भी तो काफी अच्छा बारी डिसकाउंट आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा 60,000 रुपे का अगर हम ओन रोड प्राइज में से 60,000 को माइनेस करते हैं तो फिर आपको इस गाड़ी की टोटल कैस कीमत पढ़ने वाली है 14,40,302 रुपे दोस्तो यह तो ही टाटा विंगर 13D गाड़ी के कैस के बारे में जानकारी अब हम इसके फाइनेस के उपर भी बात कर लेते हैं अगर आप करते हैं इसकी कम से कम डाउन पैमिट 1,75,000 रुपे तो इसका लोन अमाउंट निकल कर आएगा 12,65,302 रुपे रेट उप इंडर 6.1 परसेंट लगाने पर हमने इसका टैम लिया है 84 मंत यानिकी 7 साल का तो आपको इसकी परमंत की किस्त देनी होंगी 18,545 रुपे फिर आपको इसका टोटल अमाउंट देखने को मिल जाएगा 17,32,760 रुपे दोस्तो इसके कैस और फाइनेस के प्राइस के बारे में जानना और कितनी डाउन पर जानना चाहते हैं आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं दोस्तो मैं आपको आपके एरिया का रिपले देने की पूरी-पूरी कोशिस करूँगा वीडियो पिसंद आयते वीडियो को लाइक और चैनल पर पहली बार आए है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लिजेगा क्योंकि मैं आपके लिए ऐसी ही अपडेट भरे वीडियो लाता रहता हूँ दोस्तो वीडियो देखने के लिए धैंकिस उमद